हेलो दोस्तो ये है आपका अपना यूट्यूब चाइनल MD Dhanis Mathematics Classes और मैं आपका टीचर इंजिनियर MD Dhanis Sir देखे दोस्तो यहाँ प्रकोशन है प्रूब डेट 10A प्लस sin A डिवाइड़ बाइ 10A माइनस sin A इस इकोल टू से के प्लस 1 x divided by say k – 1 यह बाइड़ देखे दोस्तों, तो हम क्या करेंगे LHS लेंगे LHS लेकर इसको थाबित करेंगे दोस्तों कैसे करते हैं सबसे पहले हम LHS लेते हैं LHS लेने के बाद LHS हमारा है 10 A 10 A 10 A 10 A 10 A 10 A देखे दोस्तों इसको क्या करेंगे टैन को हम बदल देंगे साइन बाइ-कॉस में यह हो जाएगा साइन बाई-कॉस-दय उसकाइड ब्लस साइन यह में भी 10 a sign a by cos a कर देंगे इस 10 को भी sign a by cos a कर देंगे minus sign a देखे दोस्तों यहाँ पर sign हम common ले लेंगे तो हमारा क्या होगा तो sign common ले लेंगे दोस्तो sign a common लेंगे तो one by cos a बचेगा दोस्तों प्लस बचेगा उसके बाद divided by यहां पर भी साइन एकामन लेगे नीचे में भी तो वator minus कॉस ए माइनस बचेगा दोस्तों यह साइन से साइन हमारा क्या हुगा कट गया उसके बाद देखे दोस्तों यह 1 by cos, 1 by cos, sec A हो जाएगा दोस्तो, 1 by cos यहाँ पर भी sec A, तो उपर हो गया sec A, plus 1, नीचे हो गया sec A, minus 1, RHS हमारा दोस्तो, प्रूब हो गया, RHS प्रूब हो गया, दोस्तो, देखिया दोस्तो, RHS आ गया, अगला कोर्शन बताते हैं दोस्तो, हेलो दोस्तो, यहाँ पर अगला कोश्चन है, प्रूब डैट, कॉट A, minus cos A, divided by कॉट A, plus cos A, is equal to cos A, minus 1, divided by cos A, plus 1, यह कोश्चन, CVSC 2008 में पूछा हुआ, बोर्ड कोश्चन है, दोस्तो, देखिये दोस्तो, इसको कैसे solve करते हैं, देखिये दोस्तो, यह प्रूब डैट है, तो ह divided by cot A, plus cos A, यहाँ पर देखिये दोस्तो, यहाँ पर cot को, यहाँ पर cot को, cos A, by sin A, minus cos A, यहाँ पर भी cot को, इस cot को भी cos A, by sin A, बदल देंगे, cos A by sin A plus cos A, देखें दोस्तों उपर भी हो, cos common ले लेंगे, cos A common ले लेंगे, तो ये 1 by sin A minus 1 बचेगा दोस्तों, नीचे में भी हम cos common लेंगे, तो ये हो जाएगा, cos A common ले लेंगे, तो 1 by sin A plus 1 बचेगा, दोस्तों, cos से cos कट गया, उसके बाद हमारा क्या होगा, उपर 1 by cos को cos कर दीजिए, तो ये cos A minus 1 हो गया, divided by cos A plus 1 हो गया, ये LHS, ये दोस्तों RHS आ गया हमारा RHS, यहाँ पर दोस्तों LHS बराबर RHS हुआ, प्रूब, देखे दोस्तों, ये इस तरह से हम CBSC 2008 का question को साबित कर दिए, देखे दोस्तों, इसी तरह से sub question बनता है, और भी हम बताते हैं, और भी बताने जा रहा हैं, दोस्तों, नीचे है, यहाँ पर 1 by sin A है नीचे दोस्तों, हेलो दोस्तों, ये है आपका अपना YouTube channel, MD Danish Mathematics Classes, देखे दोस्तों, आगे मैं बताने जा रहा हूँ, अगला question, प्रूब डैट है, cos 1 theta minus cot theta का whole square है, दोस्तों, is equal to 1 minus cos theta divided by 1 plus cos theta, ये question CBSE 2000 में पुछा गया question है, देखे दोस्तों, हम इसको solve करते हैं, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम सबसे पहले LHS लेंगे दोस्तों, LHS, यहाँ पर ये है, cos theta minus cot theta का whole square है, दोस्तों, देखे दोस्तों, ये है whole square है, इसको हम क्या करेंगे, cos को, cos को बना देंगे 1 by sin A, 1 by sin A, इसको बना देंगे, देखे, cos A by sin A का ये whole square हो जाएगा, दोस्तों, देखे दोस्तों, अब हम क्या करने जा रहा हैं, यहाँ पर क्या करेंगे, के नीचे में हम दोनों में साइन ले लेंगे साइन एर द conten लेंगे तो यह वाण माइन मैंड र меньше को सकते हैं डेंगे दोपने स्कुरेटि आज सकते हैं हख़ं किसे भी इसपर अपने संधार आज इस कोह जेंगे डेंगें इस उल स्कुर्ल को सकते हैं । तो वन माइनस को से दो बार लिख दिये यह a square minus b square हो गया तो एक बार दोनों का जोड़ एक बार दोनों का थाटाव हो जाएगा 1 minus cos a हो जाएगा दोस्तों यह कट गया दोनों same term है कट गया दोस्तों 1 minus cos a बचा divided by 1 plus cos a बचा यह देखे दोस्तों RHS हमारा आ गया हम लिख सकते हैं दोस्तों LHS बराबर RHS proved proved देखे दोस्तों इस तरह से हमने साबित कर दिया 2000 का question देखे दोस्तों अगला question हम बताते हैं आपको हेलो दोस्तों अगला question है 1 plus 1 by 10 square a into 1 plus 1 by cot square a is equal to 1 by sin square a minus sin per power 4 a यह question CBSE 2006 में पूछा गया question है दोस्तों देखे दोस्तों इस question को कैसे solve करेंगे तो इसमें सबसे पहले हम दोस्तों LHS लेंगे LHS लेने के बाद देखे दोस्तों सबसे पहले हम LHS लेंगे LHS ले लेते हैं तो LHS हमारा क्या है 1 plus 1 by 10 square a है दोस्तों उसके बाद 1 plus 1 by cot square a है दोस्तों यहां पर ने लिए दोस्तों अब कि दोस्तों इसको कैसे करेंगे देखे दोस्तों है हम यहां पर LCM लेंगे दोस्तों LCM लेंगे तो यह हो जाएगा 10 square a 10 square a हो जाएगा तो यह बाई में one चुपा हुआ राता है वन से टैन स्क्वाइर एक, टैन स्क्वाइर में कटता है दोस्तो तो यह हो जाएगा हमारा टैन स्क्वाइर एक प्लस वन, यह वन हो जाएगा दोस्तो इन्टू यहां पर कॉट स्क्वाइर एक ले ले लेंगे, तो कॉट स्क्वाइर एक ले लेंगे तो यह हो जाएगा हमार प्लस 1 हो जाएगा दोस्तों, देखिए दोस्तों 10 square A into cot square A, 1 होता है दोस्तों, 10 A into cot A, यह 1 होता है, यहीं से एक और relation आएगा, 10 square A into cot square A, यह भी दोस्तों हमारा 1 हो जाता है, तो 10 square a into cot square a यह हमारा 1 हो गया अब देखिए उपर उपर हमारा बचा 10 square a plus 1 into cot square a plus 1 1 plus 10 square a यह 6 square a होता है दोस्तों देखिए दोस्तों यह हमारा है 1 plus cot तो यह होगा cot square a यहाँ पर इसको हम change कर देंगे देखिए दोस्तों इसको लिख देंगे cot square a को 1 by cot square a और cot square को 1 by sin square a लिख देंगे दोस्तों और उसके बाद क्या करेंगे हम यहाँ पर आते हैं देखें दोस्तों यहाँ पर आते हैं यहाँ पर one by cosec square a को लिख देंगे one minus sin square a यह लिख सकते हैं दोस्तों और sine square को sine square a ही रहने देंगे देखें, दोस्तों यहाँ पर kausheq square A को लिख दिये 1-sin square A और sin square A को sin square ही A रहने दिये देखें, दोस्तों, इसके बाद क्या करेंगे इससे अब दोनों में into कर देंगे देखें, दोस्तों 1 x 1 1 हो जाएगा और यह sign से 1 में into होगा तो यह sin square a हो जाएगा और यह 2, 2, 4 हो जाएगा sin to the power 4 हो जाएगा यह sin to the power 4 a हो गया दोस्तो देखे दोस्तो RHS हमारा आ गया तो यहाँ पर लिखेंगे RHS देखे दोस्तो हमारा LHS is equal to RHS प्रूब हुआ यह देखे दोस्तो यह question था हमारा 2006 board question देखे दोस्तो आभी जितना भी question हम बता रहे हैं यह सब board type question बता रहे हैं आपको हलो दोस्तो अगला question है प्रूब ड़ेट sin theta plus cos theta का whole square plus cos theta plus 6 sec theta का whole square is equal to 7 plus 10 square theta plus cos square theta यह question दोस्तो हमारा CBC 2008 और 2009 में पूछा गया question है देखे दोस्तो इसको कैसे solve करते हैं देखे दोस्तो यह board question है देखे दोस्तो इसका solve करने का तरीका क्या है कि हम सबसे पहले LHS लेंगे solution लिखे दोस्तो LHS ले लिए LHS हमारा है sin theta plus cos theta cos theta का whole square है दोस्तो whole square plus यहाँ पर cos theta plus 6 theta का whole square है देखे दोस्तो यह whole square है तोड़ा light कर जाता है दोस्तो तो थोड़ा सा हम इसको रोप देता है पहुंच करके देखे दोस्तो यह board question है देखे दोस्तो इसको LHS ले लिए sin plus cos theta plus cos plus 1 square का whole square देखे दोस्तो यह a square यह a plus b का whole square पर तोड़ देगे दोस्तो तो यह हो जाएगा a square plus b square a square plus b square plus 2 a into b यह cos theta है दोस्तो यह cos theta इसको a plus b के whole square पर तोड़ दे दोस्तो अब इसको भी तोड़ेंगे तो यह क्या होगा a square तो यह हो जाएगा cos square theta a square plus b square plus 2 a b cos theta into cos theta cos theta into set theta हो जाएगा दोस्तो देखिए दोस्तो यह a plus b का whole square पर तोड़ दिये इसको भी तोड़ दिये दोस्तो देखिए हमारा अब sin square theta plus cos square theta को एक जगल ले लेंगे तो यह हुए दोस्तो sin square theta plus cos square theta इन दोनों को एक साथ ले लिए लेने के बाद दोस्तो देखिए दोस्तो हम क्या करेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तो कौसे के square theta को हम लिख देंगे दोस्तो कौसे के square theta को लिख देंगे हम one plus cos square theta यहाँ पर कौसे के square theta को दोस्तो लिख दिये one plus cos square theta सबसे पहले sin square plus cos square को एक जगल कर लिए दोस्तो उसके बाद cos²θ को 1 plus cos²θ लिख दिए देखे दोस्तों, यहां पर हमारा दिया हुए है 2 sinθ into cosθ तो यह sinθ into cosθ 1 होता है दोस्तों यहां पर लिख दिएगे 2 into 1 अब देखे दोस्तों, यहां पर यह तो पहले लिख चुके है अब यह 6²θ है तो sec square theta को 1 plus 10 square theta लिख सकते हैं दोस्तो लिख दिये दोस्तो आइस के बाद 2 into cos theta into sec theta है तो cos theta into sec theta 1 होता है दोस्तो यहाँ पर 1 लिख दिये देखे दोस्तो यहाँ पर यहाँ पर देखे दोस्तो cos sin square theta plus cos square theta यह 1 हो गया दोस्तो sin square theta plus cos square theta 1 हो गया देखे दोस्तो यह 1 2 3 3 4 4 4 4 2 6 6 यह 6 हो गया दोस्तो एक 2 3 3 4 4 2 6 6 हो गया दोस्तो अब पलास यहाँ पर cot square cot square a plus 10 square a हो गया दोस्तो देखे दोस्तो इस सब को पहले एड कर दिये इस सब को एड कर दिये फिर इसको इसको लिख दिये दोस्तो देखे दोस्तो इसको लिख देगे 1 plus 6 7 हो जाएगा 7 10 square a को पहले लिख दीजे दोस्तो प्लस quarter square a को बाद में लिख दीजे यह हमारा RHS आ गया दोस्तो यह RHS आ गया अब लिखे आगे दोस्तो अगला question हम आपको बताने जा रहा है इससे वीडियो थोड़ा लंबा हो गया इसलिए यही पर इसको रोकते हैं दोस्तो अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो मेरा चैनल को सस्क्राइब किजिए बेल आइकोन दबाईए थैंक यू दोस्तो